सो, ये आप देख सकते हो यहाँ पे एक मछली मरी है, मर के तैर रही है और ये लगभग शायद 24 घंटे से भी ज़्यादा टाइम हो गया इसको मरे हुए, क्योंकि देख सकते हो इसके बॉडी में आधा मांस है ही नहीं, क्योंकि इस टैंक में थोड़ा बहुत रूपचंदा है जो कि खा लेती है। ये देखो ये दूसरी मछली है, ये भी तिलापिया ही है, दोनों का बॉडी स्ट्रक्चर सेम है, दोनों ही तिलापिया है, तो ये भी मर चुका है। और ये देखो ये तीसरा वाला है, ठीक है। और ऐसे अगर आप देखोगे तो दिन में मेरा लगभग तीन चार करके मर जाती है, because of winter. हमारे यहाँ पे टेम्परेचर जो है काफ़ी ज़्यादा गिर चुका है और तिलापिया में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ रहा है। इस टैंक में मेरा रूपचंदा है, इसमें अभी तक ऐसा कुछ दिक्कत देखने को नहीं मिला है, ठीक है। यहाँ पे मछलियों का एक्टिविटी भी ठीक ठाक है, खाना भी खा लेती है एंड सब कुछ बढ़िया चल रहा है। और ये तीसरा टैंक है जहाँ पे आप देखोगे, आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता है यहाँ पे अमूर कार्प्स है, ठीक है। और इनका भी अभी तक कोई दिक्कत है नहीं। हमारे टैंक में पंगास भी है, उसका भी काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हैं। यही सब चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग बातें करेंगे कि ठंडी जो है हमारा Winter लगभग एक महीना हो चुका है आके, और इस एक महीने में मेरे को क्या-क्या देखने को मिला है मेरे फार्म में और मछलियों की हरकत में क्या-क्या चेंजेस आए हैं वही आपको दिखाऊंगा। साथ ही मैं मछलियों को दाना भी डालूंगा। सो वीडियो को आप एंड तक देखो, वीडियो के साथ बने रहो। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो देखने के बाद काफ़ी सारा जो है इन्फॉर्मेशन मिलेगा। सो हेलो फार्मर्स, कैसे हो आप सब? कमेंट करके ज़रूर बताओ यार। बोलता हूँ लेकिन आप लोग कमेंट ही नहीं करते, अपना हालचाल ही नहीं बताते, अपने मछलियों का हालचाल नहीं बताते, तो ऐसा मत करो यार, दिल से बुरा लगता है। आप लोग कमेंट करो, अपना हालचाल बताओ, मछलियों का हालचाल बताओ। और अगर वीडियो पसंद आता है उस केस में वीडियो को लाइक भी कर दो और वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। सो यहाँ पे देख सकते हो हम अभी दाना डालेंगे। ये टू एम एम का है सी पी का फीड, जो कि क्वालिटी में काफ़ी अच्छा है और मछलियों को भी काफ़ी ज़्यादा पसंद है। सो ये जो टैंक आप देख रहे हो इसमें मेरी टोटल जो है कैट साइज़ की मछलियाँ हैं। अभी तक मैंने जो जो फार्मिंग की है, तिलापिया है, इसमें रूपचंदा है, इसमें अमूर कार्प है, इसमें पंगास का भी कुछ कैट साइज़ की फिशेस है। मतलब टोटल चार प्रकार की मछलियाँ इसमें अवेलेबल है, लेकिन सभी के सभी मछलियाँ कैट साइज़ की है, ठीक है। मैंने टैंक से, अच्छे टैंक से निकाल के इसमें डाला है, इसीलिए इसका पानी भी हमने काफ़ी कम रखा है। और इसको हम धीरे धीरे सेल आउट कर दे रहे हैं पॉन्ड वालों को, क्योंकि कैट साइज जो होती है उनको अगर पॉन्ड में इसके बाद डाला जाए तो वहाँ पे काफ़ी अच्छा ग्रोथ ले लेती है। तो यहाँ पे देख सकते हो लगभग सभी मछलियाँ आ तो रही है, खाना खा रही है, लेकिन पंगास एक भी नहीं आई है, क्योंकि इसमें बहुत कम पंगास है, चार पाँच पंगास है, ठीक है, इसलिए देखने को नहीं मिला है। रूपचंद भाई आप देखोगे, थोड़ा सा नोटिस करोगे खाना खा रही है, और यहाँ पे अमूरकार भी है।
ठीक है। सो ऐसे अगर दाना डालेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा। तो चलो एक काम करते हैं, इंडिविजुअली हर एक टैंक में डालते हैं। जैसे कि इस टैंक में हमारा अभी जो है रूपचंदा है, तो इसमें खाना डालते हैं और देखते हैं इनका क्या एक्टिविटी है। फिर मैं धीरे धीरे आपको बताऊंगा कि इनमें क्या क्या दिक्कतें अभी देखने को मिला है। सो देखो हमने दाना डाल दिया है और रूपचंद का क्या होता है कि इनका सीन ऐसा है, ये थोड़ी देर बाद खाना खाते हैं, मतलब कि इनको पता चलता है क्योंकि ये एकदम टैंक के नीचे रहता है, ठीक है। तो इनको पता चलता है, उसके थोड़ी देर बाद ये लोग खाना खाने आते हैं। जैसे देखो अभी तीन चार आई हैं, सो इन्होंने स्टार्ट कर दिया अपना और धीरे धीरे आ जाती है। मतलब ऐसा नहीं है कि ठंडी के लिए इनका बहुत कम हो गया है, मतलब खाना खाती नहीं है, खाती है अच्छा खासा। बट पहले जब हमारे यहाँ पे गर्मी चल रही थी तभी अगर दिन में ये लोग वन किलो के अराउंड दाना उठाते थे, अभी 500-600 ग्राम पूरे दिन में उठाती हैं। सो खाना थोड़ी सी कम खाती है, लेकिन हाँ खाती है। और एक्टिविटी भी आप देखो ज़बरदस्त है। वीडियो के एंड में भी मैंने एक शूट किया है, वो भी डालूंगा, उसमें भी आप देखना इनका एक्टिविटी काफ़ी ज़बरदस्त रहेगा, ठीक है। सो रूपचंद में एज सच कोई दिक्कत मुझे देखने को नहीं मिला है। हाँ कभी-कभी जब टेम्परेचर 10 डिग्री से नीचे आ जाता है उस दिन खाना नहीं लेती है, लेती है लेकिन बहुत कम हो जाती है, लेकिन खाना लेती है, एक्टिविटी भी ठीक ठाक है। और मेन जो चीज़ है मॉर्टेलिटी अभी तक एक भी देखने को नहीं मिली है। सो चलो ये जो है यहाँ पे अमूर कार्प है, आप सभी को पता है, जो कि सर्दी में ही इस मछली का ग्रोथ अच्छा मिलता है, ये मैंने सुना है पॉन्ड वालों से, और इसीलिए ठंडी में ही इनका ब्रीडिंग वगैरह होता है। और अभी के टाइम पे शायद स्टार्ट भी हो गया है। सो देखो अभी हमने दाना दिया, दाना देने के साथ साथ ही ये लोग आ गए, ये लोग अपना काम स्टार्ट कर दिए हैं। मतलब कि इनको बस आप खाना दे दो और ये खा लेंगे, पानी कितना भी डर्टी क्यों ना हो। मतलब ये मैं इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मैंने इनको काफ़ी मतलब तरीके से टेस्ट किया, एमोनिया हाई किया, नाइट्राइट हाई किया, नाइट्रेट हाई किया, लेकिन इनको कोई दिक्कतें नहीं है भाई। इनको बस खाना दे दो, ये लोग खा लेंगे कभी भी आके। लेकिन एक नेगेटिव साइड ये है, अभी तक लगभग ये जो है चार महीने होने को आए हैं, खाना एक दिन भी मतलब कम नहीं खाया, बहुत मतलब ज़्यादा खाना खाती है, लेकिन ग्रोथ मुझे उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिला जैसे मेरे को तिलापिया में दिखा। जैसे रूपचंद हमारा अच्छा अच्छे से बढ़ रहा है, हमारा जो आ, आ, क्या बोलते हैं यार पंगास है, वो भी उनका भी ग्रोथ काफ़ी सही है। जहाँ पे तीन महीनों में सौ ग्राम के अराउंड मछलियाँ दिख रही है, यहाँ पे तीन महीनों में पचास से साठ ग्राम आई है। तो डेंसिटी भी हमने ये सोच के डाला बीस लीटर टैंक में दो हज़ार पीस की काफ़ी कम होगा, लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि इतना भी नहीं डालना चाहिए था, ज़्यादा से ज़्यादा 500 टू 600 पीसेस ही डालने चाहिए थे, तभी शायद आज तक अभी तक शायद सौ ग्राम से ज़्यादा मछली इस टैंक में देखने को शायद हमें मिल जाती। लेकिन अब क्या कर सकते हैं, अभी इसको सेल करेंगे, थोड़ा सा बड़ा करेंगे टारगेट। जैसे हमारा सौ ग्राम है, अभी चार महीने होने को आया है, अगले दो महीने में उम्मीद करते हैं हो जाएगा सौ ग्राम का। अगर हो जाता अच्छी बात है, नहीं होता है तो भी सेल कर देंगे, हो जाएगा तो भी सेल कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं आपको बोलूँगा, यही सजेस्ट करूँगा।
अमूर कार्प करने से पहले दो, तीन, चार बार सोच लेना, उसके बाद करना, बिकॉज़ अगर आप चारा के तौर पे इसको सेल करोगे उस केस में बहुत ही बढ़िया है, इसका एफसीआर काफ़ी कम है और कोई दिक्कत नहीं है, मरती नहीं है, मॉर्टेलिटी ज़ीरो है, ठंडी में भी कोई दिक्कत नहीं है। आप चारा अगर अच्छे वैल्यू पे सेल करना चाहोगे ना, छोटा फिंगर लिंक्स ला के फिर आप बड़े करके सेल करोगे, सो काफ़ी अच्छा आपको बेनिफिट देखने को मिलेगा। सो बायोफ्लॉक में ये भी सक्सेसफुल है, लेकिन ग्रोथ के मामले में बाकी मछलियों के मुकाबले काफ़ी कम है, क्योंकि इन मछलियों के बारे में मैंने थोड़ा सा रिसर्च किया है, वहाँ पे पता चला कि इनको बहुत बड़ा स्पेस चाहिए होता है, तभी इनका ग्रोथ बहुत अच्छा आता है, ठीक है। बट यहाँ पे देखोगे खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, खाना बहुत अच्छे से लेती है, एक्टिविटी ज़बरदस्त है, कोई बीमारी नहीं आती, मॉर्टेलिटी ज़ीरो है। बायोफ्लॉक के लिए परफेक्ट है, लेकिन ग्रोथ आप देखोगे काफ़ी कम है बाकी मछलियों के मुकाबले, ठीक है। सो यही अपडेट आप लोगों को देना था। अब इसी टैंक में हमारा पंगासिया से आप देखोगे लगभग चार पाँच मिनट से आप लोगों को वीडियोस दिखा रहा हूँ, एक भी पंगास आपने अभी तक नोटिस नहीं किया होगा, बिकॉज पंगास को मेरे हिसाब से ठंडी से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत है। Winter में टेम्परेचर जैसे गिर गया था, लगभग पिछले एक महीने से मैं देख नहीं पा रहा हूँ एक भी पंगास को मेरे टैंक में खाना खाते हुए, ठीक है। और अभी तक लगभग 20 से 25 पंगास जो है वो मर चुका है। कुछ रूपचांद ने मार दिए, मतलब जैसे बीमार मछली हो जाती है वो काफ़ी स्लो हो जाती है, ठीक है। सो उनको ये इस टैंक में कुछ था पंगास तो उनको मार डाले खा के, ठीक है। और बाकी ठंडी में भी कुछ मर रही हैं, ठीक है। अब एक दो हफ्ते में मर ही जाती है मतलब पंगासियास। और रूपचंदा का आप ये देख लो यार, फीडिंग मतलब दिल खुश हो जाता है। लेकिन एक चीज़ आप लोग काफ़ी ज़्यादा लोग मतलब नोटिस करोगे कि भाई ये बॉडी स्ट्रक्चर तो रूपचंद जैसा है, लेकिन कलर बिल्कुल भी नहीं है, लाल टाइप का दिखता है हमारा रूपचंदा। सो मैं आपको बता दूं इसका सॉल्यूशन बहुत ही आसान है। मतलब इसका सॉल्यूशन ये है कि आप बायोफ्लॉक में कोई भी मछली फार्मिंग करने के बाद पॉन्ड में उसको सात से आठ दिन रखो, ठीक है। देखो मछलियों का कलर जैसे नेचुरल रहता है वैसे ही क्लोज टू मतलब रियलिटी आ जाएगा, जैसे होता है पॉन्ड में वैसा ही आ जाएगा। सो बस दोस्तों आप लोगों को यही इन्फॉर्मेशन देना था। ठंडी में लोग डर रहे हैं फार्मिंग करते हुए, तो डरना नहीं है, कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा होगा क्योंकि मछलियों का ग्रोथ डेफिनेटली थोड़ा कम होगा गर्मियों के मुकाबले में, और बीमारी भी ज़्यादा आएगी। वैसे अभी तो यहाँ पे देसी फीचर्स हैं, जब हम लोग हाई वैल्यू करेंगे तब और ज़्यादा पता चलेगा, लेकिन इस साल कुछ नहीं करना, नेक्स्ट साल करेंगे। तब तक आप चैनल के साथ बने रहो, सब्सक्राइब करो। आपके साथ मिलते हैं नए वाले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।